नमस्कार आप देख रहें न्यूस पियार और मैं हूँ आपके साथ अंजली उंपरकास अक्सर आपने साधी के तूटने की कई खिस्से सुने होंगे कभी बढ़ात मंडब से वापस चली जाती है तो कभी साधी से पहले दुलहन खर छोड़ कर भाग जाती है पड़ इस बार जो मामला उत्तर पर देश से आ रहे है वो काफी हैरान कर देने वाला है दरसल ये जो मामला है वह एक साधी का है जहां महज एक कई से उर्पे नहीं गिन पाया दुलहा तो दुलहन ने किया साधी से इंकार क्या है पूरी खबर हम आपको बताते हैं वैसे तो साधी और बारात में कई बार अनेकों खिस्ते सुनने को मिलता है हाला कि इस बार जो मामला सामने आया है वह सबी को काफी हैरान करने वाला है दरसल मामला यूपी का है जहां गाउं में एक बारात आई थी गिन पाया तो दुलहन के भाई ने तुरंत ये खबर दुलहन को शुनाई जैसे ही दुलहन ने अपने भाई की ये बात सुनी वैसे ही दुलहन भड़क उठी और दुलहे के साथ साधी से साफ इनकार कर दिया दुलहन के इस फैसले से गाउं और बारातियों संग रिस्तेदार में हड़कम मस गया देर रात तक दुलहन को मनाने की कोसिस चलती रही लेकिन दुलहन नहीं मानी आपको बता दे कि दुलहन पक्ष के लोगों पर दूले पक्ष को बंधक बनाने और उनके साथ मार पिट करने का भी आरोप लगाया गया है मैं पुरी जीले के एक ग्रामिन प्यारिश की जा रही थी तभी दुलहन को लेकर चर्चा होने लगी और कहा जाने लगा कि लड़का पढ़ा लिखा नहीं है तब इसको लेकर लड़की ने शादी से इंकार कर दिया जैसे ही दुलहन ने शादी से इंकार किया तो दोनों पक्षों में बिवाद होने लगा दुलह पक्च के लोगों ने पुलिस को सूचना दी और कहा कि लड़की की घरवालों ने बारातियों के साथ मारपिट की है और बंधक बना लिया है। पुलिस मौके पर पहुची दोनों पक्चो को ठाने ले आई जहां बाद में पंचायत हुई लेंदेन की पंचायत होने के बाद दुलह बगएर दुलहन का वापस लोट गया। साधी से इंकार कर दिया। दुलहन ने कहा ऐसे अनपर्चे नहीं करूंगी साधी। ऐसे ही खबरों के लिए बने रही है न्यूस प्यार के साथ। झाल के लिए टूंगी साथ।